राजधानी दिल्ली में आयोजित राज्य बीमा कर्मचारी निगम की 186वीं वार्षिक बैठक में चार ईएसआई अस्पतालों के लोकार्पण के अलावा कई तरह के महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। केंद्र सरकार की श्रमिक हितैषी नीतियों के विषय पर हमारे संवाददाता ओपी यादव ने बात की केंद्रीय श्रम व रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव से। आप भी देखिए।
देश आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है और इसी क्रम में भारत सरकार श्रमिकों के कल्याण और विकास के लिए नई नई नीतियां और योजनाएं बना रही है। राजधानी दिल्ली में बैठक हुई है। इस बैठक में बहुत सारे जो मुद्दे हैं उनके समाधान और एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर श्रमिकों के कल्याण के लिए कई तरह की बातें कही है। आइए बात करते हैं। सर, आपने जिस तरह के मुद्दे लिए हैं, कार्यगति को बढ़ाना, बहुत सारी बातें,
आज जो एक सौ छियासीवीं बैठक हुई, ये ESIC की रेगुलर बैठक है। इसके अंतर्गत हम माननीय प्रधानमंत्री जी का आभार भी व्यक्त करते हैं कि देश में दो नए मेडिकल कॉलेज ESIC को प्राप्त हुए हैं, अलवर और बिहटा, जिसमें इस सत्र में इस सत्र में कार्रवाई शुरू होगी। गुड़गांव में मानेसर के पास 500 बेडेड अस्पताल को आज मंजूरी दी, मेरठ में 100 बेड बेडेड अस्पताल को मंजूरी दी, आंध्र प्रदेश में एक अस्पताल को आज मंजूरी दी। उसके अतिरिक्त मुंबई में मुलुंड में और जो बाकी जगहों पर ESIC के जो अस्पताल हैं उनके वापस से पुनर्निर्माण के लिए ईएसआई बोर्ड ने अनुमति दी। और सबसे बड़ी बात है, आज हमने ESIC में देश के श्रमिकों के लिए जो हमारे आईपीज़ हैं, जो 40 साल से ऊपर की आयु के लोग हैं, उनके फ्री मेडिकल चेकअप की बात हमने करी है। ये भी तय हम लोगों ने किया है कि जब योगा दिवस आएगा तो हेल्थ जो है वो क्यूरेटिव नहीं प्रिवेंटिव सब्जेक्ट भी है, तो योगा जैसे विषयों पे भी ESIC के अस्पतालों पे एक जागरूकता के कार्यक्रम को किया जाएगा।
आपने खुद कहा कि पंद्रह दिन में मीटिंग करेंगे, आप खुद वेन्यूज पे जाके कार्यगति को बढ़ाएंगे। निश्चित तौर पर एक जो सुशासन प्रधानमंत्री जी का, उसको संकल्पित करने का आप काम कर रहे हैं।
इसीलिए ESIC में कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए हमारे जो वहाँ पे नौकरी से लेके बाकी विषयों के लिए कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए कमेटी का गठन हमारे सचिव महोदय के अंतर्गत किया गया।
स्वस्थ और सेहतमंद कार्मिक होंगे तो कार्य का वातावरण अच्छा बनेगा और देश में ज़्यादा विकास के आयाम स्थापित होंगे। निश्चित तौर पर उसी को लेकर आपने ये चार जो पायलट प्रोजेक्ट शुरू किए तो कितना महत्वपूर्ण।
ESIC देश का श्रमिकों के मध्य कल्याण करने वाली सरकार की सबसे बड़ी स्वास्थ्य सेवा की योजना है। साढ़े तीन करोड़ आईपी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, साढ़े बारह करोड़ से ज़्यादा उनके लाभार्थी जो पारिवारिक आश्रित लोग हैं वो जुड़े हुए हैं। और सरकार के द्वारा जो नया लेबर कोड लागू किया जा रहा है उसमें ये संख्या अब अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लेबर की भी बढ़ने वाली है। इसलिए इस क्षेत्र को मजबूत करना, स्वास्थ्य सुविधाओं को मजबूत करना, सभी लोगों तक ले जाना, और जहाँ पर E S I E S I C नहीं है लेकिन श्रमिक मौजूद है, वहाँ उनको आयुष्मान योजना के लाभ के साथ जोड़ने के लिए हम पूरी तरीके से प्रतिबद्ध।
तो ये थे केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव, जिनका मानना है कि भारत सरकार श्रमिकों के कल्याण और विकास के लिए न केवल प्रतिबद्ध है बल्कि नई नई नीतियां और योजनाएं बनाकर जमीनी स्तर पर इन्हें क्रियान्वित करने के लिए संकल्पित भी है। मेरे सहयोगी कैमरामैन अजय कुमार के साथ मैं ओपी यादव, डीडी न्यूज, दिल्ली।